आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे sundarbans की। sundarbans की मैंने ऑलरेडी बात की हुई है, आप मेरे वर्ल्ड यूनेस्को हेरिटेज साइट का लेक्चर देखिएगा। तो क्योंकि sundarban को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला हुआ है, तो मैंने सारी वर्ल्ड हेरिटेज साइट का रिव्यू किया है, उसमें sundarbans भी आता है। बहुत ही खूबसूरत है sundarban, आप देख ही सकते हैं, बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है। royal bengal tigers के लिए फेमस है। आधा हिस्सा भारत में है, आधा bangladesh में है। डेल्टा है, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है और एक टूरिस्ट स्पॉट भी है। पिछले दो तीन सालों में यहां पे टूरिज्म बहुत बड़ा है, तो बहुत ही खूबसूरत है sundarban, आप देख ही सकते हैं ना। गंगा ब्रह्मपुत्रा के मिलन से sundarban का डेल्टा बना है। हम बात करेंगे sundarban के बारे में, डेल्टा के बारे में, लेकिन ये जो आर्टिकल है हम यहां पे bon bibi के बारे में, या बान बीबी भी जिनको बोला जाता है, जो देवी मां है, उनके बारे में जानेंगे। किस तरीके से sundarbans के जो लोग हैं, यहां पे जो लोग रहते हैं, जंगल में ही गांव बसाया हुआ है। यहां पे एक गांव को विधवाओं का गांव बोला जाता है, क्योंकि वहां पे गांव के ज्यादातर जो मेल मेंबर्स है वो काम पे जाते हैं, उनको शेरों ने मार दिया है, बाघों ने मार दिया है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं sundarbans की, तो यहां पे एक देवी मां है जिनका नाम है bon bibi, उनकी पूजा की जाती है। अब फेथ इतना ज्यादा स्ट्रांग है, यहां पे जो लोग रहते हैं, ऐसा मानना है कि उन्हीं के आशीर्वाद से sundarban जिंदा बचा हुआ है। और ये फेथ जो है बहुत जरूरी भी है दोस्तों, क्योंकि यहां पे लोगों में डर है कि अगर हम जंगल के साथ कुछ भी छेड़छाड़ करेंगे, कुछ गलत करेंगे, तो bon bibi हमको पनिश करेगी। तो आज हम जानेंगे दोस्तों ये पूरी कहानी के बारे में, और ये इंडियन एक्सप्रेस का बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है, कल्चर से रिलेटेड है, लेकिन हम इस आर्टिकल को बहुत अच्छे से समझेंगे और sundarbans के भी बारे में जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप StudyIQ का ऐप डाउनलोड करिए, वहां से आप UPSC के स्मार्ट कोर्स को अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन आएगा, उसको क्लिक करें और फिर आपको नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहेगी। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो हम बात करते हैं sundarban की। देखिए sundarban जो है ना वो एक डेल्टा है, समझ रहे हैं। गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना रिवर, इन तीनों के मिलने से बे ऑफ bengal में दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बनता है, जिसको हम sundarban कहते हैं, समझ रहे हैं। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है ये।
चार बेसिकली एरिया, चार नेशनल पार्क यहाँ पे, जो सुंदरबन नेशनल पार्क है, सुंदरबन बहुत बड़ा है, दस हजार स्क्वायर किलोमीटर पूरा कवर करता है, तो उसको बांटा गया है, एरिया वाइज उसको बांटा गया है। आपको बताता हूं कि जो लंबरिंग इंडस्ट्री है ना, मतलब जो हमारी टिम्बर इंडस्ट्री है, जो आपका जो फर्नीचर है, जो फर्नीचर बनते हैं, जो लकड़ियों का यूज होता है, तो ये जो मैंग्रोव ट्रीज आप देख रहे हैं ना, इनकी लकड़ियां बड़ी स्ट्रांग होती है। हमारा पचास परसेंट जो टिम्बर है ना वो यहीं से आता है, समझ रहे हैं। और मैंग्रोव की खासियत ये होती है, यहाँ पे मैंग्रोव और सुंदरी ट्रीज आपको मिलेंगे, ठीक है। खासियत ये होती है कि ये लोग ना ऐसे ही डेल्टा में फलते फूलते हैं, समझ रहे हैं। इनकी जो जड़ें होती है ना वो पानी के नीचे होती है, और सुंदरबन में जो पानी है वो खारा है, समझ रहे हैं, मॉइस्ट एरिया है, पानी से भरा रहता है। अभी मैं आपको सब बताऊंगा, बहुत अच्छे से क्लियर कर दूंगा। तो Sundarban national park, Sundarbans west, Sundarbans south और Sundarbans east wild life sanctuary. अब जैसा कि मैंने बताया कि ये पूरा दस हजार स्क्वायर किलोमीटर कवर करता है, जिसमें छह हजार स्क्वायर किलोमीटर bangladesh के पास है और चार हजार स्क्वायर किलोमीटर हमारे पास है। I am really sorry, ये मैं यहाँ पे शायद आगे लिखना भूल गया। तो इसमें चार हजार स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है वो हमारे पास है, आप समझ रहे हैं। और टोटल जो एरिया है वो दस हजार स्क्वायर किलोमीटर का है। यहां पे आपको वन्य प्रजातियां मिलेंगी दोस्तों। ये वाइल्ड लाइफ, अगर आपको वाइल्ड लाइफ का मजा लेना है तो आप सुंदरबन जाइए, ठीक है। Floral and faunal wild life दोनों आपको मिलेगी। फॉनल वाइल्ड लाइफ की बात करें तो दो सौ नब्बे चिड़ियों की प्रजातियां मिलेगी, एक सौ बीस मछलियां मिलेगी, बाईस मैमल्स मिलेंगे, पैंतीस रेप्टाइल्स, एट एम्फीबियन स्पीशीज और रॉयल बंगाल टाइगर्स के लिए तो फेमस है ही है। दो हज़ार पंद्रह का जो tiger सेंसस हुआ था bangladesh में और दो हज़ार ग्यारह का जो tiger सेंसस हुआ था india में, उसके हिसाब से सुंदरबन में टोटल एक सौ अस्सी शेर हैं, एक सौ अस्सी बाघ हैं, सॉरी एक सौ अस्सी बाघ हैं, एक सौ अस्सी टाइगर्स हैं, जिसमें एक सौ छह bangladesh और चौहत्तर भारत में है। और अभी तो ये और ज्यादा हो गए क्योंकि अभी जो हमारा tiger सेंसस है अब दो हज़ार से ज्यादा tiger की पॉपुलेशन जो है ना वो पहुंच गई है। क्या बात है। तो हमारे बाघों की प्रजातियां बढ़ रही हैं और ये बहुत ही खतरा जताया जा रहा था कि जब बाघ जो है ऐसा ना हो कि एक्सटिंक्ट हो जाए, ठीक है, तो उसके लिए बाकायदा प्रोजेक्ट चलाए गए और भारत सरकार फिर एक्टिव हुई और बहुत काम किया इसके लिए, ठीक है। अब यह है कि जो बाघ है उनके नंबर्स बढ़ गए हैं, है ना। तो ये सुंदरबन। अब डेल्टा की अगर बात करें, ये आप देख सकते हैं, ये भारत और ये आप देख सकते हैं, ये यहां पे आपको सुंदरबन का डेल्टा मिलेगा। अगर डेल्टा की बात करें दोस्तों तो डेल्टा होता क्या है, ठीक है, ये देख सकते हैं डेल्टा ये है, ये पूरा का पूरा सुंदरबन है। डेल्टा बेसिकली देखिए ज्योग्राफी में अगर हम बात करते हैं, डेल्टा एक लैंडफॉर्म है, ठीक है, जमीन है। ज्योग्राफी की बात करते हैं तो दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या? एक तो आपका इरोजनल दूसरा आपका डिपोजिशनल। ये दो फीचर्स, इरोजनल फीचर और डिपोजिशनल फीचर, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने भी लैंडफॉर्म्स हैं वो सब इसी से बनते हैं। पहले होता क्या है, देखिए अब ध्यान से समझिए डेल्टा बनते कैसे हैं। चलिए थोड़ा ज्योग्राफी आपको बताता हूं आज। देखिए ये पूरा गंगा नदी जो है आपको पता ही है कि गंगा जो है भागीरथी और अलकनंदा गंगोत्री से आती है, फिर भागीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग में गंगा बनाती हैं, दोनों मिलती हैं और उसके बाद पहले स्लोप से उतरती हैं, हिमालय रीजन से बहुत तेजी से उतरती हैं। तो जब कोई नदी इतनी तेजी से आती है, ये स्लोप है, ठीक है, ये स्लोप है, इतनी तेजी से नदी आ रही है तो अपने साथ देखिए गंगा जो है पहाड़ काटते हुए आती है, अपने साथ चट्टाने लेते हुए आती है, कंकड़ पत्थर लेते हुए आती है जिसको सेडिमेंट्स बोलते हैं, बहुत सारी चीजें लेते हुए आती है। अब जब ये प्लेन्स पे पहुंचती है, ग्राउंड पे मतलब प्लेन्स पे पहुंचती है, ये तो पहाड़ी एरिया है, पहाड़ी एरिया स्लोप, स्लोप होता है तो स्लोप में वेलोसिटी बहुत ज्यादा होगी, ठीक है। लेकिन जब ये प्लेन्स पे पहुंचेगी तब अपने साथ नदी जो जो चीजें लेते आ रही है वो डिपॉजिट करती जाएगी। ऐसे ही लैंडफॉर्म्स बनते हैं और डेल्टा एक तरीके का लैंडफॉर्म ही है। एलुवियल सॉइल होती है, बहुत ही फर्टाइल, इसीलिए यहाँ पे पेड़ पौधे उगेंगे ही उगेंगे। कहने का मतलब क्या है, जब भी नदी, नदी कहां पे गिरेगी, नदी या तो लेक्स में गिरेगी या समुद्र में गिरेगी। अब गंगा और ब्रह्मपुत्र बे ऑफ bengal में गिरती हैं, तो जब नदी समुद्र में गिरती है उससे पहले ये डेल्टा बनाती है। आप समझ रहे हैं, ठीक पहले डेल्टा बनाते हैं। डेल्टा कैसे बनता है, जैसा कि मैंने बताया, ये, ये देखिए, ये वेलोसिटी बहुत ज्यादा नदी की, फिर ये प्लेन्स पे आएंगी तो स्लो हो जाएंगी, और जस्ट गिरने से पहले, समुद्र में गिरने से पहले नदियां जो भी लेके आती हैं वो सब डिपॉजिट कर देती हैं। डिपोजिशनल फीचर से हमारा डेल्टा बनता है, सब डिपॉजिट कर देती हैं। अब उसके बाद जो पानी आता है, जो नदी आती है, वो बहुत सारी धाराओं में बट जाती है। ये आप देख रहे हैं ना, बहुत सारी धाराओं में बटी हुई है नदी, ठीक है ना। क्योंकि देखिए आप रेत डालिए, ठीक है, आप रेत डाल दीजिए जमीन पे और फिर पानी डालिए रेत में, तो क्या होगा, वो रेत जो है वो पानी, जो पानी का रास्ता है वो रोकेगी, लेकिन पानी अपना रास्ता खुद बना लेगा, वो कहीं ना कहीं से निकल ही जाएगा। मिट्टी डालिए आप, मिट्टी में भी आप यही देखते हैं कि मिट्टी में जब आप पानी डालते हैं तो मिट्टी पानी के लिए रुकावट है, लेकिन पानी अपना रास्ता तो खुद ही खोज लेगा। बहुत सारी धाराओं में वो पानी बढ़ जाता है। ऐसे ही नदी के साथ होता है, नदियां इतनी सारी चीजें लेके आती हैं, ये सब डिपॉजिट करेंगी गिरने से पहले, और उसके बाद नदियां जो हैं बहुत सारी धाराओं में, डिस्ट्रीब्यूटरीज में वो बेसिकली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं, बहुत सारी धाराओं में बट जाती हैं। ऐसे बनता है डेल्टा। सुंदरबन दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है। तो आप देख रहे हैं ना कि नदियों का पहले तो इरोजनल फीचर है, नदियां क्या कर रही है, पहले इरोड करके सब ले आ रही हैं और उसके बाद ये सब डिपॉजिट कर दे रही हैं, ठीक है, ऐसे बनता है डेल्टा। अब जैसा कि मैंने बताया sundarbans की बात करें तो भैया जब ये डेल्टा बना, गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियां जब मिली और डेल्टा बनाया जब दोनों नदियों ने, तो ये सॉइल तो बहुत फर्टाइल है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे पेड़ पौधे उगेंगे ही उगेंगे, वनस्पतियां उगेंगी ही उगेंगी, ठीक है, यही हुआ। और पूरा ये दस हजार स्क्वायर किलोमीटर का ये एरिया कवर करता है और बहुत ही खूबसूरत है।
आप समझ रहे हैं? अब ये क्योंकि समुंदर के पास है तो जब भी हाई टाइड आता है तो हाई टाइड जब आएगा तो समुंदर का पानी sundarbans में आएगा, तो जो पेड़ है, पेड़ जो है वो आधे आधे तक डूब जाते हैं। कभी कभी तो ऐसा होता है जब हाई टाइड का समय आता है। तो यहाँ पे जो मैंग्रोव ट्रीज होते हैं और जो सुंदरी ट्रीज मिलते हैं यहाँ पे, उनका जो, उनकी जो लकड़ी है वो बहुत ही सख्त होती है, तो वो टिम्बर इंडस्ट्री के लिए बहुत ज्यादा काम आता है। लेकिन ये लोग सालों साल भर डूबे रहते हैं, पानी के नीचे रहती है, और ये पानी जो है वो खारा है, है ना, क्योंकि समुद्र से आ रहा है ना, ये पानी खारा होता है, तो इनकी जो सतह है ना वो डूबी रहती है पानी के नीचे। ये sundarban के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया। ये आप देख, देख ये देखिए आप, सुंदरी ट्रीज है ये, ठीक है। अब देखिए इनकी जो सतह है, इनका जो, इनकी जो जड़ है ये पानी के नीचे ही और साल भर ऐसा ही रहता है, है ना। अब हम बात करते हैं bon bibi के बारे में, ठीक है। bon bibi कौन है? ये बेसिकली bon bibi की पूजा की जाती है, है ना। क्या हिंदू क्या मुस्लिम, यहां पे जो रहता है bon bibi की पूजा करता है। sundarban की बात करें दोस्तों तो ये वाला जो एरिया है ये बे ऑफ bengal के पास आता है, तो ये साइक्लोन प्रोन है, यहाँ पे साइक्लोन्स आते रहते हैं, ठीक है। अब अगर हम bon bibi की बात करें तो यहाँ के लोग साइक्लोन से बहुत परेशान रहते हैं। जब भी साइक्लोन आता है तो लोग तो बर्बाद हो जाते हैं, बर्बाद क्या मतलब बहुत नुकसान होता है। bon bibi की यहाँ के लोग पूजा करते हैं, आप समझ रहे हैं। यहाँ के लिए जो भगवान है, जो देवी माँ है, जो इनको जीवन देती हैं, इनको खाना देती हैं, वो है bon bibi. और आपको बता दूं कि bon bibi से ये बहुत लोगों के लिए रोजी रोटी भी है। कैसे? क्योंकि इनके नाम पे बाकायदा जो ग्रुप्स हैं, जो ट्रूप्स हैं, वो हम ये देखते हैं कि परफॉर्मेंसेस देते हैं। आपने देखा होगा ना कि कई जगह कल्चरल परफॉर्मेंस होते हैं, ठीक है ना। तो bon bibi का भी कल्चरल परफॉर्मेंस होता है, ठीक है। यहां पे जो ग्रुप्स हैं, जो ट्रूप्स हैं, वो परफॉर्म करते हैं कि bon bibi कौन थी, कहां से आई, बाकायदा डांस के थ्रू परफॉर्म किया जाता है। और टूरिस्ट के लिए bon bibi का जो परफॉर्मेंस है ये तो बहुत ही आई कैचिंग होता है। हालांकि बहुत ज्यादा पैसा नहीं मिलता। यहाँ पे जो कल्चरल डांस होते हैं sundarbans में, यहाँ के जब इंडियन एक्सप्रेस ने यहाँ के जब लोगों से बात की तो बताती है कि हमको तो सौ दो सौ रुपए, सौ रुपए भी अगर दिन का मिल जाए तो बहुत है, है ना। ज्यादातर जो है वो औरतें होती हैं, ठीक है, और एक ग्रुप में दस मेंबर होते हैं। लेकिन वो बताती हैं कि जब हम डांस करते हैं हमको बहुत दूर दूर जाना होता है कई बार, लेकिन सौ रुपए भी अगर दिन का मिल जाए तो बहुत है। तो उसमें हम जो टिप्स देते हैं ना, जो टूरिस्ट जो आते हैं वो जो टिप्स देते हैं वो भी तीस रुपए से ज्यादा नहीं होती है, उस पर हम ज्यादा रिलाई करते हैं, ठीक है। एनीवे वो एक अलग बात है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि यहां के लोग पूजा करते हैं देवी मां की, और हर कोई पूजा करता है। अब कौन पूजा करता है? जो sundarban में रहता है। अब sundarban में कौन कौन रहते हैं? फिशरमैन, मछुआरे यहाँ पे रहते हैं, क्रैब कलेक्टर्स, ठीक है, जो केकड़ों को कलेक्ट करते हैं वो भी खाया जाता है ना, हनी गैदरर्स, आप समझ रहे हैं, शहद जो इकट्ठा करते हैं। और उसके बाद जो लार्ज चंक ऑफ पॉपुलेशन है, sundarban इतना बड़ा एरिया है, आप समझ सकते हैं कि यहां पे बहुत सारे गांव बसे हुए हैं, है ना। और मजे की बात यह है कि यहां पे लोग भी रहते हैं, मगरमच्छ भी रहते हैं, शेर भी रहते हैं, वाइल्ड एनिमल्स भी रहते हैं, तो सब यहां पे साथ रहते हैं। तो अगर आपको देखना है कि इंसान कैसे नेचर के साथ कॉम्प्रोमाइज करता है, सुंदरबन चले जाइए, और बहुत ही खूबसूरत है, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया टूरिज्म भी यहाँ पे बहुत फलता फूलता है। और ये लोग बिलीव करते हैं कि बॉन बीबी ही इनको प्रोटेक्ट करती हैं। जैसे ही कोई फॉरेस्ट में आया, सरेंडर कर दो बॉन बीबी को, अगर तुम गलत नियत से आ रहे हो, ठीक है। दो चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो पवित्र मन, ये बोल रहे हैं कि आपके अंदर प्योरिटी होनी चाहिए, और एक खाली हाथ, खाली हाथ आओ, पवित्र मन और खाली हाथ आओ। अगर तुम कुछ गड़बड़ सोच के आ रहे हो कि देखिए पोचर्स तो यहां पे अलाउड है ही नहीं, ठीक है, यहां पे शिकार तो बिल्कुल हो नहीं सकता क्योंकि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। लेकिन अगर कोई यहां पे आ रहा है तो अपना मन अच्छा करके आओ, अगर गलत मन से आ रहे हो तो फिर समझ लो देवी मां तुमको सजा देगी, ऐसा यहां के लोगों का मानना है। अब ये देखिए, ये जो फेथ है, हो सकता है बहुत लोगों को अजीब लगे, लेकिन ये कितनी बढ़िया, कितना बढ़िया काम करता है। आप ये देखिए, जो वाइल्ड है, रूल्स ऑफ द वाइल्ड ऐसे ही होते हैं, ठीक है। अगर आप पहाड़ी एरिया पे चले जाए तो वहां पे भी हम देखते हैं कि देवी देवताओं की पूजा होती है, ठीक है, पहाड़ी देवी देवताओं की पूजा होती है। जो नदी के पास रहते हैं वहां पे भी नदी की पूजा की जाती है, ठीक है, देवी मां नदी को समझा जाता है, उनको भी माता समझा जाता है। जंगल में आप चले जाए, जंगल में भी ऐसा ही होता है। इसका एडवांटेज ये है दोस्तों, गलत चीजें नहीं होती है जंगल में, कितनी अच्छी बात है। अब यहां के लोगों का मानना है कि देखिए, अगर आप जीवन बसर करने के लिए इस फॉरेस्ट में आ रहे हो, सुंदरबन में आ रहे हो, समझ रहे हैं। अब अगर आप सिर्फ जो फॉरेस्ट दे रहा, जो जंगल आपको दे रहा बस वो ले रहे हो, ठीक है, फिश, प्रॉन्स, क्रैब्स, जिससे हम लोग का घर चलता है, हम लोग जिंदा रहते हैं, वो सब ले रहे हो तो तो ठीक है। लेकिन लेकिन अगर आप जंगल को गलत तरीके से यूज कर रहे हो, जंगल में स्मोक कर रहे हो, बीड़ी पी रहे हो, जंगल में डेफिकेट कर रहे हो, जंगल के पानी का गलत यूज कर रहे हो, तो बॉन बीबी आपको सजा देगी। और वो सजा पता है कैसी होगी? वो सजा शेर आपको खा जाएगा। अगर आप चोरी कर रहे हो तो शेर खा जाएगा। अगर आप गलत मन से आ रहे हो, कुछ भी गलत नियत है, तो बॉन बीबी आपको छोड़ेगी नहीं। तो एज अ पनिशमेंट के रूप में टाइगर्स अटैक करते हैं, आप समझ रहे हैं। तो यहां पे वैसे ही पोचिंग नहीं होती है। पोचर्स, पायरेट्स, ये जितने भी लुटेरे होते हैं, पोचर्स होते हैं, बहुत डरते हैं कि अगर हम कुछ भी गलत करेंगे ना तो बॉन बीबी हमको अटैक करेगी, ठीक है। लेकिन खैर इन लोगों का तो कोई एथिक्स नहीं होता, लेकिन यहां पे गांव वालों का यह मानना है। तो आप देख सकते हैं, हो सकता है ये रूल्स किसी को बचकाने लगे, लेकिन ये जंगल को प्रिजर्व करने में कितना ज्यादा काम आ रहे हैं। यहां के लोग कुछ भी गलत नहीं करते। और उसके बाद बॉन बीबी जो इनको ट्रिब्यूट जो है वो बॉन बीबी के पालगान के रूप में दिया जाता है। जैसा कि मैंने बताया, ये एक ड्रामेटिक स्टोरी टेलिंग है, है ना। और ये पूरे आइलैंड में ये जो ड्रामेटिक स्टोरी टेलिंग है इसको कंडक्ट करवाया जाता है। जैसा कि मैंने बताया, ट्रूप्स जो है ये कल्चरल डांस होता है, ठीक है। इसमें बॉन बीबी कौन है, उनका बर्थ कैसे हुआ, कहां से आई वो, इसमें एक दोस्तों बड़ी अच्छी कहानी है, मैं पढ़ रहा था दुखे यात्रा की, है ना। दुखे जो है वो एक लड़का होता है और बहुत गरीब होता है।
तो अब क्या है कि यहाँ पे जो भी लोग रहते हैं वो सब जंगल से ही अपना गुजर बसर करते हैं, खाना उनको जंगल से मिलता है। तो दुखे की माँ जो है वो जंगल जा रही होती है, ठीक है, लेकिन दुखे कहता है मैं भी जंगल जाऊंगा। तो उसकी माँ जो है, क्योंकि बहुत गरीब होते हैं, घर में वैसे भी खाना नहीं होता है, तो दुखे को भी जंगल ले जाते हैं। लेकिन होता क्या है, दुखे खो जाता है और वो वापस नहीं लौटता है। तब यहां पे जो गांव वाले होते हैं वो bon bibi से प्रेयर करते हैं कि दुखे को लौटा दो, और bon bibi प्रकट होती हैं, दुखे की रक्षा करती हैं और दुखे को वापस लौटा देती हैं। तो ये ड्रामेटिक स्टोरी टेलिंग है ना, ये पूरे आइलैंड में आपको देखने को मिलेगी और ये बड़ा आई कैचिंग होता है, समझ रहे हैं, लोग बहुत ज्यादा एंजॉय करते हैं, ठीक है। अब bon bibi है कौन? ऐसा बताया जाता है कि bon bibi जो है वो सऊदी अरेबिया से आई थी, मक्का से आई थी। इनके पिताजी जो थे वो फकीर इब्राहिम थे, जो कि मदीना में रहते थे, और इनकी मदर जो थी, माता जी थी गुलाल। अब इस्लाम के तो सबसे ज्यादा पवित्र स्थान है मक्का मदीना, ठीक है। तो bon bibi के जो पिताजी थे वो मदीना से थे और माताजी मक्का से थी। और bon bibi, bon bibi को यह लगा कि मैं धरती पे इसीलिए आई हूं ताकि एक डिवाइन पर्पस को फुलफिल कर सकूं, और इसीलिए वो मदीना छोड़ के sundarban आ गई। अब कब आ गई ये डाउट में है। ऐसा बोला जाता है कि 1770 के बाद से bon bibi की पूजा जो है वो sundarbans में शुरू हुई। 1770 में ही दोस्तों, 1770s में ग्रेट फेमाइन आया था bengal में, मैंने कवर किया, आप देखिएगा, बहुत लोग मारे गए थे bengal में। तो वहां से फिर पूजा शुरू की, और बता रहे हैं कि bon bibi की पूजा, यहां के लोगों का यह मानना है कि जो भी समृद्धि आती है, देवी मां ने इस फॉरेस्ट को, इस जंगल को अभी तक बचा के रखा है। आप समझ रहे हैं? अब ये आप विश्वास कह लीजिए या जो भी कह लीजिए, लक कह लीजिए, कोइंसिडेंस कह लीजिए, लेकिन वैसे मेरा मानना है कि कोइंसिडेंस जैसे नाम की कोई चीज नहीं होती, लेकिन जो भी हो फॉरेस्ट तो बचा है, अभी तक बचा है। इतने भयानक साइक्लोन आया उसके बावजूद sundarban बचे हुए हैं, इनफैक्ट फल फूल रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप समझ रहे हैं? और यहां पे गांव वालों का यह मानना है कि कोई भी प्रॉब्लम होती है हम तो bon bibi से ही मांगते हैं, उन्हीं की ही पूजा करते हैं। ये आप समझे। उसके बाद दोस्तों ये देख लीजिए आप, ये है bon bibi, इनकी पूजा की जाती है, ठीक है। ये है देवी मां, जय हो देवी मां, है ना। और हर कोई इनकी पूजा करता है, ठीक है, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, जो भी जंगल से जरा सी जंगल से जिसको हेल्प होती है वो bon bibi की पूजा करता है। तो ये आर्टिकल मुझे बहुत ही पसंद आया, मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करूं। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। देखिए इट्स ऑल अबाउट श्रद्धा। अगर आपके मन में श्रद्धा है तो आपके साथ सब बढ़िया ही होगा, ठीक है। विश्वास, लेकिन हद से ज्यादा विश्वास भी बहुत ही खतरनाक होता है। विश्वास करो लेकिन साथ में मेहनत भी करते रहो, ठीक है। लेकिन अच्छी बात यहां पे यह है कि rules, rules of the wild जो है, ये अगर वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, नेचर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो क्या बुरा है, बहुत अच्छी बात है। फिलहाल ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.